दीक्षा ऐप में निष्ठा प्रशिक्षण प्रारंभ हो चुके हैं। इसमें कुल 18 मॉड्यूल में हमें प्रशिक्षण प्राप्त करना है। अब कुछ मॉड्यूल में हमसे अपने अनुभव साझा करने के लिए कहा जाता है, तो हम अपने अनुभव कैसे शेयर करें? जी हाँ, नमस्कार, मैं Jay Dehariya और आज हम देखेंगे कि दीक्षा ऐप में जो अनुभव शेयर करने के लिए कहा जाता है उसे हम ब्राउजर में कैसे शेयर कर सकते हैं। हमारे शिक्षक साथी अपने कार्य क्षेत्र में कई नवाचार और उत्कृष्ट प्रदर्शन कर रहे हैं, तो शिक्षक साथियों से निवेदन है कृपया थोड़ा सा समय निकालकर इस ब्लॉग में अपने अनुभव जरूर शेयर करें। तो आइए देखते हैं कि निष्ठा प्रशिक्षण के ब्लॉग में हम कैसे अपने अनुभव शेयर कर सकते हैं। देखते हैं स्क्रीन पर।
जैसा कि आपको पता है कि दीक्षा ऐप में निष्ठा के प्रशिक्षण प्रारंभ हो चुके हैं। सभी शिक्षक साथी बहुत अच्छे से अपना प्रशिक्षण लें एवं अपने व्यावसायिक कौशल का विकास करें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ में हमें कुल 18 मॉड्यूल में प्रशिक्षण प्राप्त करना है। कुछ मॉड्यूल में आपको अपने अनुभव साझा करने के लिए कहा जाता है। अब शिक्षकों का प्रश्न आ रहा था कि निष्ठा प्रशिक्षण में हम अपने अनुभव कैसे साझा करें, तो इसके लिए आप अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउजर को ओपन कीजिए एवं इसके एड्रेस बार में आपको टाइप करना है bit, B I T bit dot L Y slash M P N dash one dash four. इतना टाइप करने के पश्चात इसे आगे प्रोसेस कर दीजिए। अब यहाँ पर शिक्षकों के मन में एक प्रश्न आता होगा कि सर इतना बड़ा यूआरएल हम कैसे टाइप करेंगे, तो इसके लिए आप निश्चिंत रहें, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यूआरएल की लिंक आपको मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आप सीधे ब्राउजर में इसे ओपन कर सकते हैं। आगे प्रोसेस करने पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर मॉड्यूल क्रमांक लिखा हुआ है, साथ में गतिविधि क्रमांक और गतिविधि का टॉपिक, टॉपिक था चिंतन करना। साथ ही इसमें क्वेश्चन भी है। क्वेश्चन था कोविड नाइनटीन के दौरान आप अपने विद्यार्थियों के साथ किस प्रकार संपर्क में रहे, आपने अपने शिक्षण में क्या मुख्य बदलाव किए, अपने अनुभव साझा करें। तो अपने अनुभव साझा करने के लिए आपको अपने मोबाइल का स्क्रीन स्क्रॉल डाउन करना होगा। हम अपने स्क्रीन को नीचे लेके जाते हैं। स्क्रॉल डाउन करने पर हम देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है, इंटर योर कमेंट्स। आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपके अनुभव टाइप करने के लिए एक बॉक्स ओपन हो जाएगा, तो यहाँ पर आप अपने अनुभव टाइप कर सकते हैं। अपने अनुभव लिख देने के बाद में आपको पब्लिश पर क्लिक कर देना है। यदि आपको इसका नोटिफिकेशन चाहिए हो तो इस चेक बॉक्स पर भी आप क्लिक कर सकते हैं।
पब्लिश पर क्लिक करते ही आपके अनुभव शेयर कर दिए जाएंगे। आप यहां पर चेक कर सकते हैं, काफी सारे अनुभव इसमें साझा किए गए हैं शिक्षकों के द्वारा, तो इसमें आपके भी अनुभव होंगे। तो इस प्रकार हम निष्ठा प्रशिक्षण में अपने अनुभव साझा कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि निष्ठा प्रशिक्षण में जो पठन पाठन सामग्री की पीडीएफ फाइल आ रही है उसे हम कैसे सेव करें। वीडियो के संबंध में अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर दें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you.